जय हिंद दोस्तों, आप सभी लोगों का स्वागत है Mr.SCalper की एक और नई वीडियो में और मैं हूं आप सभी का दोस्त संचित। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं nifty and banknifty में मंडे को जो एक गैप अप दिखा रहा है एस जी एक्स nifty, उसको हमें किस तरीके से ट्रेड करना है। थोड़ा लॉन्ग टर्म चार्ट में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैं आपके सामने जो रखना चाहता हूँ वो सारी चीज़ें हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और कुछ world market cues, world market के जो अपडेट्स आ रहे हैं उससे लिंक्ड करके नेक्स्ट वीक की स्ट्रैटेजी हम किस तरीके से बना सकते हैं, सारी चीज़ें इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को दबाइएगा और इस वीडियो का लाइक एम हम रखते हैं फोर थाउजेंड लाइक्स, जो कि आप पूरा कर ही देंगे। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए सबसे पहली चीज़, इस वीकेंड की वीडियो बनाने से पहले मेरे पास इंस्टाग्राम पे, अगर आपने लोगों ने अभी तक मेरे को इंस्टा पे फॉलो नहीं किया है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, आप फॉलो कर सकते हैं। वहाँ पे आप अपने क्वेश्चंस जो है वो मेरे को भेज सकते हैं। बहुत सारे लोगों के एक क्वेश्चन आ रहा था कि भाई अगर हम मंथली चार्ट में जाते हैं nifty के या फिर nifty आईटी के, तो उसमें जो मंथली आरएसआई है वो सेवेंटी के ऊपर जो है वो दिखा रहा है, तो वो तो ओवरबॉट सिचुएशन में है, तो क्या मार्केट यहाँ से एक बड़ा करेक्शन नहीं देना चाहिए? क्योंकि हमें अगर आप देखें सत्रह अठारह हज़ार छः सौ से लेकर सत्रह हज़ार पाँच सौ पे अभी मार्केट खड़ा है, बट ओवरऑल इस मार्केट ने जो लो लगाया वो सोलह हज़ार सात सौ आठ सौ का लगाया, दस परसेंट के आसपास का हमें करेक्शन देखने को मिला है। हिस्टोरिकली अगर आप मेरे से पूछे इस डेटा को, आरएसआई को अगर मैं हिस्टोरिकली मंथली चार्ट पे लगाता हूँ तो हम एक चीज़ नोटिस करेंगे, जो 2003 से लेकर 2004 से लेकर 2008 तक का बुल रन आया था चार से पाँच साल का, उसमें भी अगर आप एक चीज़ देखते हैं मंथली चार्ट्स में जो आरएसआई है वो हमेशा सेवेंटी सिक्सटी के ऊपर ही रहा है। पूरे टाइम अगर आप देखें चार से पाँच साल आरएसआई डिप करता, बिल्कुल इस बॉर्डर से बाउंस लेता, फिर दोबारा डिप करता, करेक्शन आता मार्केट में, फिर इस बॉर्डर से बाउंस लेता सिक्सटी सेवेंटी के एरिया से। ये मार्केट की स्ट्रेंथ को दिखा रहा था। और इस वक्त अगर आप माने कि हम लोग एक बुल रन में हैं, जो कि हम दिखाई दे रहा है आपको क्लियरली हम हैं, तो सिक्सटी सेवेंटी का जो एरिया है इस एरिया से हम लोग दोबारा से एक बाउंस लेना चाहिए हम लोगों को। तो ये चीज़ हमें दिखाई दे रही है आरएसआई के फ्रंट पर। आ, दूसरी चीज़, अब इस चीज़ को मैं हटा देता हूँ। वीकली चार्ट अगर हम nifty का आते हैं, वीकली चार्ट पे अगर आप nifty के आते हैं, यहाँ पे मैं ट्वेंटी मूविंग एवरेज को अगर लगाता हूँ तो एक चीज़ आप नोटिस कर रहे हैं, मार्केट ने इस मूविंग एवरेज को लास्ट टाइम कब तोड़ा था? कोविड crash में तोड़ा था। जो कोविड की वजह से crash आया था उसमें मार्केट ने इस मूविंग एवरेज को तोड़ा था। उसके बाद पूरा टाइम मार्केट में जब भी इस मूविंग एवरेज के पास मार्केट आया है, वीकली टाइम फ्रेम में मार्केट ने बाउंस दिया है। लास्ट टाइम जब मार्केट बिल्कुल परफेक्टली इस एरिया को एक काइंड ऑफ फेक ब्रेकआउट देके मार्केट ने जब ऊपर की साइड जाने का ट्रेंड दोबारा से शुरू किया था, तो हमने देखा था चौदह हज़ार पाँच सौ से मार्केट कितना अच्छा चार से पाँच हज़ार का पॉइंट का हमें एक रैली देखने को मिली थी मार्केट के अंदर।
तो ऐसा मैं ये नहीं कह रहा कि भाई मार्केट में रैली आने लगेगी चार से पाँच हज़ार पॉइंट की, बट ये हिस्टोरिकली जो चीज़ मेरे को डेटा दिखा रहा है, हिस्टोरिकली जो चीज़ें दिखा रही हैं वो मैं आपके सामने इस वक्त रख रहा हूँ। दूसरी एक इंपॉर्टेंट चीज़ जो हमें देखनी है इस वक्त nifty में, अगर हम शॉर्टर टाइम फ्रेम में जाते हैं, आवरली टाइम फ्रेम पे अगर मैं जाता हूँ nifty में, तो एक चीज़ मेरे को यहाँ पे दिखाई दे रही है nifty के अंदर कि मार्केट ने इस लेवल के ऊपर जो है एक डबल बॉटम बनाया है। फर्स्ट डबल बॉटम मार्केट ने कहाँ पे बनाया है? सोलह हज़ार आठ सौ नौ सौ की रेंज के आसपास। उसके बाद अगर आप लास्ट वीक देखें तो मार्केट ने इस एरिया के आसपास भी एक double bottom kind of pattern जो है वो बनाया है। ये कौन सी रेंज है? 17,400 से लेकर 350 की रेंज। तो ये दो से तीन चीज़ें जो मेरे को दिखा रही हैं कि मार्केट में यहाँ से एक बाउंस या रैली की एक्सपेक्टेशन हो सकती है। देखिए सेटअप अपनी जगह है, एनालिसिस अपनी जगह हो सकता है, बट आपको कोई भी चीज़ या कोई भी एनालिसिस के बेस पर अगर आपको ट्रेड लेना है तो स्टॉप लॉसेस आपके डिफाइंड होने चाहिए, क्योंकि nothing can be perfect. Setups जो टेक्निकल्स होते हैं ये सिर्फ प्रोबेबिलिटी दिखाते हैं। अगर सेटअप्स और टेक्निकल्स से मार्केट बिल्कुल हंड्रेड परसेंट ही काम करते तो हर कोई केवल टेक्निकल की किताब पढ़ के मार्केट में पैसा बना सकता था, बट ऐसा नहीं है। मेन चीज़ होती है साइकोलॉजी, रिस्क रिवॉर्ड मैनेज करना, ट्रेड मैनेज करना सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है और अब वो चीज़ हमें सबसे ज़्यादा देखनी चाहिए। तो अब मंडे को किस तरीके से ट्रेड कर सकते हैं? एस जी एक्स nifty इस वक्त सत्रह हज़ार छः सौ पच्चीस का मेरे को लेवल दिखा रहा है। मार्केट मेरे को बोल रहा है कि मैं गैप अप करने वाला हूँ और एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस के ऊपर गैप अप करने वाला हूँ। तो ये क्यों हुआ? सबसे पहले उसके लिए हमें जाना पड़ेगा वर्ल्ड मार्केट में। वर्ल्ड मार्केट मेरे को क्या चीज़ दिखा रही है? डाउ जोन्स 230 पॉइंट ऊपर डाउ फ्यूचर्स बंद हुआ है, नैस्डैक लगभग 170 पॉइंट बंद हुआ है, S and P 500 all time highs के आसपास बंद हुआ है। यूएस का इन्फ्लेशन डेटा जो 6.8 आया है, एक्सपेक्टेशन को मीट करते हुए आया है, उस पर मार्केट ने पॉजिटिवली रिएक्ट किया है। बहुत सारे एक्सपर्ट, बहुत सारे लोग इस चीज़ के लिए बोल रहे थे कि अगर यूएस का इन्फ्लेशन डेटा ज़्यादा आता है, जैसे जो एक्सपेक्टेशन है अब 6.8, 6.7 आता है, तो मार्केट में करेक्शन आ सकता है, बट ऐसा नहीं हुआ। शायद मार्केट ने पहले से इस चीज़ को प्राइस इन कर रखा था, या फिर जो भी चीज़ है, हमें क्या देखना है, हमें प्राइस एक्शन को देखना है। जो हम बोलते हैं भाव भगवान है, जिधर प्राइस चलेगा उस साइड का आपको ट्रेड लेना है, बाकी सारी चीज़ें, बाकी सारी न्यूज़ सेकेंडरी होती है, ठीक है। पहली चीज़ तो ये। दूसरी चीज़ जो अभी लेटेस्ट एक चीज़ आई है कि महाराष्ट्र ने मुंबई में, मुंबई महाराष्ट्र में मुंबई के अंदर आ, कुछ रिस्ट्रिक्शंस लागू किए हैं for 48 hours. I don't know, बहुत सारे लोग इसका मेरे पास टेलीग्राम पे या इंस्टा पे पूछ रहे थे, तो मैं बता देता हूँ कि अभी कुछ ऐसा अपडेट तो आया है, बट I don't know इसका मार्केट में किस तरीके से इफेक्ट पड़ेगा, वो हमें मंडे को देखना पड़ेगा। क्योंकि इस चीज़ को अभी हमें माइंड में एक चीज़ आप रखना कि ये चीज़ भी हुई है, बट मार्केट पे मेरे को नहीं लगता इसका कुछ ज़्यादा इफेक्ट पड़ेगा।
वो अब मंडे को एस जी nifty अगर दोबारा से 100 पॉइंट ऊपर से 100 पॉइंट नीचे हो जाता है इस न्यूज़ की वजह से, तो हमें दोबारा से स्ट्रैटेजी बनानी होगी। और उसके लिए आपको क्या करना है, Telegram Channel को ज्वाइन करना है, क्योंकि कुछ भी अगर ऐसा अपडेट होगा वो मैं आपको यहाँ पे शेयर कर दूंगा। दो दिन से थोड़ा ज़्यादा मैं एक्टिव नहीं हूँ, जस्ट because market एक you know range में फंसा हुआ है और लेवल काम करते हैं जो मैं वीडियो में बताता हूँ, तो मेरे को उतनी ज़्यादा अपडेट देने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। दूसरी चीज़ अब हमें क्या चेक करनी है वो है एफ एन ओ डेटा। देखिए एफ एन ओ डेटा क्या बन के आ रहा है मंडे के लिए। F O Is bearish, pros mixed, retailer mixed, kind of bullish but on the mixed side. इसमें एक चीज़ मेरे को क्या uh, दिखा रही है, एफ ओ आईज अगर आप देखें फ्राइडे के सेशन में बियरिश गए हैं, बट उनकी जो क्वांटिटी है वो बहुत कम है। प्रोज की क्वांटिटी मिक्स्ड है और रिटेलर की क्वांटिटी भी मिक्स्ड है। मैं ओवरऑल अगर आप यहाँ पे देखता हूँ तो एक चीज़ जो मेरे को कंसर्न करती है वो रिटेलर तीन लाख पुट शॉर्ट करके गया है और एफ ओ आईज तीन लाख पुट बाय करके गए हैं। इसके अलावा डेटा में ऐसा कुछ भी ने, बड़ा नेगेटिव मेरे को नहीं दिखाई दे रहा जो मेरे को प्रॉब्लम में जो है वो दिखाई दे, जो प्रॉब्लम दिखाई दे मेरे को मार्केट के लिए, तो ये चीज़ मेरे को दिखाई दे रही है। इस वक्त एक कंसर्न जो आपको जो जर्क दे सकता है मार्केट के अंदर, मार्केट ऊपर जाने के बाद एक बार के लिए नीचे दोबारा को आ सकता है, वो केवल इस वजह से आएगा, वो है रिटेलर ने जो पुट शॉर्ट करी हुई है इस वजह से, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। बाकी डेटा पोजिशनली ओवरऑल इतना ख़राब मेरे को नहीं दिख रहा है। दूसरी चीज़ अब अपने को क्या देखना है nifty में ट्रेड करते हुए, थोड़ा छोटे टाइम फ्रेम में चलेंगे, फिफ्टीन मिनट टाइम फ्रेम में अगर मैं चलता हूँ, मूविंग एवरेज को हटा देता हूँ, इसमें आपको क्लियर कट एक डबल बॉटम दिख रहा है। मंडे को हम लोग एक क्रूशियल रेजिस्टेंस के ऊपर जो है वो ओपन होने वाले हैं। ये क्रूशियल रेजिस्टेंस क्यों है? क्योंकि मार्केट में लास्ट टाइम इसी लेवल के आसपास से शार्प सेलिंग आई थी और वो सेलिंग मार्केट को कहाँ तक लेके गई थी, ये सेलिंग लेके गई थी लगभग सोलह हज़ार आठ सौ तक। तो लगभग आठ सौ पॉइंट का एक शार्प करेक्शन मार्केट में इस लेवल से आया था। तो अगर nifty इस लेवल के ऊपर ओपन होता है मंडे के लिए सत्रह हज़ार छः सौ, सत्रह हज़ार पाँच सौ पचास, ठीक है, फाइव हंड्रेड एंड फिफ्टी आप लेके चलिए, फाइव फिफ्टी, ये एक बहुत क्रूशियल जो है सपोर्ट की तरह एक्ट करेगा गैप अप ओपनिंग के बाद। अगर मंडे को कोई बड़ा गैप अप होता है, अवॉइड करना है, ठीक है, वेट करना है डिप का। डिप आपको कहाँ तक मिल सकता है, छह सौ से पाँच सौ पचास तक का अगर आपको कोई भी डिप मिलता है वो एक बाइंग अपॉर्चुनिटी होगी। फाइव फिफ्टी का स्टॉप लॉस होगा, फाइव फिफ्टी, फाइव थर्टी के नीचे अगर मार्केट आता है एक बार के लिए पोजीशन से निकल जाना, इसका मतलब जो सेटअप है वो फेल हो चुका है। फायर फाइट या रिवेंज ट्रेड लेने की कोशिश ना करें, ठीक है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़। बट अगर हम इस लेवल के ऊपर सस्टेन करते हैं, I would not be surprised. First target जो अपना पहला बन के आएगा वो बन के आएगा सत्रह हज़ार छः सौ नब्बे का, seventeen thousand six hundred and ninety. Weekly positionally target मैं आपको बता रहा हूँ, जिससे आपको पूरे वीक का आइडिया मिल जाए। सेकंड टारगेट जो मेरा बन के आएगा वो बन के आएगा सेवनटीन थाउजेंड एट हंड्रेड and thirty का।
थर्ड टारगेट जो मेरा बड़ा टारगेट जो बन के आ रहा है वो बन के आ रहा है एक बार seventeen thousand nine hundred and forty fifty के एरिया का, नाइन फोर्टी से लेकर नाइन फिफ्टी का एरिया मेरा जो है वो फुल एंड फाइनल एक टारगेट होगा, ठीक है। तो ये मेरा टारगेट होगा nifty के अंदर। नीचे की साइड अगर मैं बात करता हूँ, मैं शॉर्टिंग कब करना प्रेफर करूंगा, जब मार्केट 17,380 के लेवल को ब्रेक कर देगा। 17,380 के लेवल को अगर मार्केट ब्रीच करता है then positionally I would not be surprise market इस लेवल तक आए। पहला टारगेट क्या होगा, 17,250 तक का। सेकंड टारगेट जो मेरा बन के आएगा वो बन के आएगा 17,150 का। और 150 के नीचे भी अगर मार्केट निकलता है तो मेरे लिए जो इंपॉर्टेंट लेवल बन के आएगा वो बन के आएगा 17,050 का, ठीक है। 17,014 50 का लेवल आप जो है वो ट्रेड कर सकते हैं। ये हमारे पोजीशन पोजिशनली टारगेट्स होंगे। अब ऊपर की साइड में 17,950 क्यों देख रहा हूँ, पहले सारे लेवल्स आपने नोट कर लिया तो एक बार मैं हटा देता हूँ। डेली चार्ट में मैं चलता हूँ। डेली चार्ट में अगर मैं जाता हूँ तो आपने देखा था डेली चार्ट के ऊपर nifty में एक हेड एंड शोल्डर पैटर्न बना था, इसका ब्रेकडाउन हुआ था। तो अब मार्केट ने क्या किया है, डेली चार्ट के अंदर मार्केट ने एक डब्लू पैटर्न बनाया सबसे पहले, उसके बाद मार्केट यहाँ पे एक रेजिस्टेंस के ऊपर जो यहाँ पे एक आइलैंड गैप बना हुआ था, जिसको मैं बोल रहा था एक बहुत क्रूशल जो एक आइलैंड गैप मार्केट ने बनाया है, इस गैप के ऊपर जो है अगर मार्केट सस्टेन करने लगता है तो ये एक बहुत पॉजिटिव होगा मार्केट के लिए। इसके ऊपर जो ये ट्रेंड लाइन का रेजिस्टेंस आ रहा है वो मेरा लगभग 17,900 और 950 के आसपास आ रहा है। तो ये हमारे पोजिशनली इस वीक के टारगेट होंगे। अगर हम इस गैप के ऊपर या इस रेजिस्टेंस के ऊपर निकलते हैं तो ये हमारा nifty में व्यू रहेगा। banknifty की अब बात करते हैं। देखिए banknifty जो है एक बहुत अच्छे सेटअप के साथ खड़ा हुआ है। क्यों मैं ऐसा बोल रहा हूँ, banknifty ने क्या किया, अगर मैं थोड़े शॉर्टर टाइम फ्रेम में जाता हूँ, थर्टी मिनट टाइम फ्रेम में अगर मैं banknifty के अंदर यहाँ पे जाता हूँ तो banknifty ने यहाँ पे क्या किया, banknifty ने इस एरिया को बहुत अच्छे तरीके से यहाँ पे बेस बनाया। ये कौन सा एरिया था, thirty five thousand six hundred seven hundred का। ये एरिया क्यों इंपॉर्टेंट है, अगर मैं डेली चार्ट के ऊपर जाता हूँ banknifty में और two hundred day two hundred moving average को लगाता हूँ यहाँ पे, तो टू हंड्रेड एम ए के ऊपर banknifty ने एक डबल बॉटम फॉर्मेशन किया है डेली चार्ट के ऊपर, जो कि एक बहुत स्ट्रॉन्ग फॉर्मेशन है। तो फ्रेश वीकनेस अगर किसी को banknifty को शॉर्ट करना है, मेरे हिसाब से जब तक 35,700 का लेवल नीचे की साइड नहीं तोड़ता है banknifty, या इसके नीचे क्लोज नहीं देता है 35,700 600 की रेंज के नीचे, तब तक मेरे लिए banknifty वीक नहीं होगा या वो शॉर्ट करने पर वो मोमेंटम नहीं मिलेगा। ठीक है, ऊपर ऊपर चला जाए उसके बाद ऊपर रेजिस्टेंस पे आप शॉर्ट करते हो वो अलग बात है, बट इस एरिया पे नीचे जाता है तो इस एरिया पे बाइंग आपको मिलेगी, स्ट्रॉन्ग सपोर्ट मिलेगा और यहाँ से बाउंस आने की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है। दूसरी चीज़ डेली चार्ट पे अगर आप देख रहे हैं, मार्केट ने क्या किया है, एक ब्रेक अवे गैप बनाया है। ब्रेक अवे गैप क्या होता है, देखिए मार्केट, अगर मैं शॉर्टर टाइम फ्रेम में आपके पास आता हूँ, शॉर्टर टाइम फ्रेम में अगर आप देखें यहाँ पे तो मार्केट ने इस एरिया पे आपको दिखेगा एक गैप अप किया है। इसको ब्रेक अवे गैप क्यों बोलते हैं? क्योंकि इस एरिया पे गैप है, इसको रन अवे गैप बोलते हैं। अब इन दोनों में डिफरेंस क्या है? डिफरेंस ये है कि मार्केट पहले से ही इस एरिया में जो है फॉर्मेशन बना रहा था लोअर हाई लोअर लोज का। तो ट्रेंड के साथ जो गैप बनता है उसको हम रन अवे गैप बोलते हैं, और यहाँ पे जब ट्रेंड के अगेंस्ट में इस साइड का एक गैप बनता है उसको हम ब्रेक अवे गैप जो है वो बोलते हैं। मार्केट ने इस जो है ब्रेक किया है इस लेवल को और उसके बाद यहाँ पे गैप क्रिएट कर दिया है। तो banknifty यहाँ पे क्या कर रहा है, इसने इस ब्रेक अवे गैप को जो है वो रिटेस्ट किया है, और ये ब्रेक अवे गैप्स जो होते हैं वो बहुत अच्छे एक सपोर्ट की तरह एक्ट करते हैं। तो वीकनेस, अगर आपको फ्रेश वीकनेस का अंदेशा पहला चाहिए banknifty के अंदर, तो वो तभी आएगा जब banknifty इस ब्रेक अवे गैप को नीचे की साइड तोड़ेगा। तो ये हमारा banknifty के लिए व्यू रहेगा। ऊपर की साइड अगर आपको banknifty में यहाँ पे ट्रेड लेना है तो फर्स्ट लेवल जो निकल के आता है, अगर मैं 15 मिनट टाइम फ्रेम में जाता हूँ banknifty को लेकर, तो फर्स्ट जो लेवल जो है जिसके ऊपर आपको इसे लॉन्ग करना चाहिए वो लेवल मेरे लिए निकल के आ रहा है seventeen thousand two hundred and thirty seven thousand two hundred and fifty का। तो थर्टी सेवन टू फिफ्टी के ऊपर आप banknifty को लॉन्ग कर सकते हैं। फर्स्ट टारगेट आपका क्या बनेगा, thirty thirty seven thousand four hundred का ये लेवल, और थर्टी सेवन थाउजेंड फोर हंड्रेड के ऊपर अगर banknifty निकलता है, जो कि हमारा इंपॉर्टेंट टारगेट होगा, लेवल जो होगा वो अगला निकल के आएगा थर्टी सेवन फाइव हंड्रेड, और थर्टी सेवन फाइव हंड्रेड के ऊपर मेरे हिसाब से banknifty की जो रैली है thirty seven seven hundred eight hundred तक एक्सटेंड हो सकती है। तो thirty seven thousand seven hundred, thirty seven thousand eight hundred मेरे लिए टारगेट होंगे ऑन द वीकली बेसिस. हो सकता है ये हमें मंडे को ही मिल जाए, अगर जिस हिसाब से banknifty ने स्ट्रॉन्ग मूवमेंट दिखाई है फ्राइडे के दिन। बट अगर ऐसा होता है तो बाकी तो आपको पता ही है, मैं डेली जो है वो banknifty nifty के ऊपर अपडेट आपको करता ही रहता हूँ अपनी वीडियोस के थ्रू, तो वो आप चेकआउट कर सकते हैं। पीसीआर डेटा की अगर आप मेरे से बात कर रहे हैं, 1.1 पीसीआर, 1.01 पीसीआर nifty का कंफर्टेबल है। जो थोड़ा ओवरबॉट कैटेगरी में nifty जा रहा था वो हल्का हुआ है, जो कि एक पॉजिटिव बात है। banknifty का पीसीआर 0.89 है, स्ट्रॉन्ग पीसीआर है, और आप स्ट्रॉन्ग पीसीआर इस इस चीज़ से भी देख सकते हैं कि 37,000 से लेकर 36,800 तक एग्रेसिव पुट राइटिंग है, और उसके मुकाबले थर्टी सेवन फाइव हंड्रेड के अलावा कहीं पे कोई एग्रेसिव कॉल राइटर नहीं खड़ा है। तो ये एक और पॉजिटिव चीज़ हमें दिखाई दे रही है। तो ओवरऑल जो setup, technical setup, chart setup और डेटा वाइज सेटअप जो इस वक्त दिखाई दे रहा है, या वर्ल्ड मार्केट से भी जो चीज़ें आ रही हैं, पॉजिटिविटी दोबारा से इमर्ज हो रही है। अब देखना होगा कुछ इफेक्ट जो है स्पेशली इस न्यूज़ का, या फिर और कुछ बड़ा अगर कोई डेवलपमेंट होता है नए वेरिएंट को लेकर, उसकी वजह से कुछ नेगेटिविटी आती है तो अलग बात है, वो तो मैं बाकी आपको अपडेट कर दूंगा टेलीग्राम पे, उसके लिए लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। दोस्तों आशा करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much for watching guys. जय हिंद, वंदे मातरम।